ये हम में कुछ कर गुजनरे की इच्छा शक्ति उत्पन्न करती है हमने दुनिया की सबसे बड़ी जन कल्यानकारी योजनाय चलाई आजादी के सत्तर साल बार बारा करोड लोगों को नल से जल मिला आजादी के सत्तर साल बार चार करोड गरीबों को पक्के घर मिले देश के असी करोड जरुरत बंदों को मुप्त राशन की सुविधा मिली करोडों गरीबों को पांच लाख रुपे तक के मुप्त इलाज की सुविधा मिली राष्ट प्रथम की इसी भावना की वज़े से जम्मु कश्वी से 370 हटी GST और IBC जैसे रिफर्म हुए, बैंकिंग रिफर्म हुए, हमने राष्ट हिद को हमेशा सबसे आगे रखा आप याद करिये, कोरोना का इतना बड़ा संकट आया हमने वही फैसला लिया, जो देश हित में था, जन हित में था हमने हर दबाव से अलग हट कर कदम उठाया और इसी का नतीजा है, आज भारत, दुनिया की सबसे तेजी से विक्सित होती, बड़ी एकोनोमी है राष्ट्र पथम की यही भावना भारत को आत्म निर्भर बनाएगी साथियों, हमारे सामने एक महान संकल्प है, विक्सित भारत का संकल्प दस साल के बार, लगातार तीसरी बार, जनता जनादन का प्यार, उनका अशिरवार, हमारा होसला बढ़ाता है, हमारे संकल्प को नई मजबुती देता है, नई उर्जा देता है, हमारे बिरोधी एक जूट होकर भी उतनी सीटे नहीं जीत पाए, जितनी इस लोगसभा चुनाओं में अकेली बीजेपी ने जीती है, में देश के कौने कौने में उपस्तित, बीजेपी के कार करताओं को कहूंगा, देश वाच्छों को कहूंगा, आपकी महनत, इतनी गर्भी में आपका बहाया पसीना, ये मोदी को निरंतर काम करने की प्रेरणा देता है, और मैं देश वाच्छों कहें, दुमारा दोहरा ना चाहता हूँ, अगर आप दस गंटे काम करेंगे, तो मोदी अठारा गंटे काम करेंगा, आप दो कदम चलेंगे, तो मोदी चार कदम चलेंगा, हम भारतिया मिलकर चलेंगे, देश को आगे बढ़ाएंगे, तीसरे कारखाल में, देश बड़े फैसलों का एक नया अध्याय लिखेगा, और ये मोदी की गारंटी है, साथियों, एंडिये सरकार की प्रतिबद्दता, हमेशा ही, समाज के हर छेत्र और हर बर्क के विकास की रही है, बीते दस वर्थों में हमने, पचीस करोड लोगों को, गरीबी से बहार निकाला है, और इसमें एक बड़ी संख्या, स्थी, स्थी, ओबिसी की है, हम तब तक नहीं रुकेंगे, जब तक, गरीबी, देश के अतीद का हिस्सा न हो जाए, बुमन लेट डवलप्मेंट, हमारी सरकार के गवर्णनेंस मॉडल के केंद्र में रहा है, स्पोर्ट से स्पेस, और एंट्रप्रेनर्स थिप तक, हम हर छेत्र में, माताओ, बहनों, बेटियों को नए आउसर देने के लिए काम करेंगे, बीते देस वर्थों में आपने देखा है, हमने मेडिकल कॉलेज के संग्या दो गुनी की है, एम्स की संग्या तीन गुनी की है, स्वरोजगार और स्टार्टर्स में अइतियासिक बड़ोत्री हुई है, हमने भारत को दुनिया का सब्दूसरा सबसे बड़ा मोबाइल मेनिफेक्टर बनाया है, अब इलेक्ट्रोनिक्स, सेमिकंडक्टर और ऐसे नए सेक्टर्स में और तेजी से काम किया जाएगा, हमने देश के डिफेंस प्रोड़क्शन और एक्सपोर्ड को बढ़ाने का प्यास किया है, हम तब तक नहीं रुकेंगे, जब तक देश का डिफेंस सेक्टर आत्मन निर्भर नहीं बन जाता, हम अपने युवाओं को सिख्षा, रोजगार, स्वरोजगार हर शेत्र में ससक्त करेंगे, किसानों के लिए बीच से बाजार तक आदुनिक नीतियों को बनाने का काम और प्रात्पिक्ता पर होगा, दलहन से लेकर खाद्य तेल तक हम अमारे किसानों को हर शेत्र में आत्मन निर्भर बनाने के लिए काम करते रहेंगे, साथियों आने वाला समय ग्रीन एरा है, हरी त्यूक का है, आज भी हमारी सरकार की नीतियां प्रगती, प्रक्रती और संस्क्रती के समागम की है, हम green industrialization पर निवेश बढ़ाएंगे, green energy हो, या फिर green mobility, हम भारत को सबसे आगे ले जाएंगे, भारत को दुनिया की तीसरी बड़ी करणा भी बना लिक लिए, NDA सरकार पूरी शक्ती से काम करेगी, भाई और भेनो, आज का भारत बैश्विक समाधान का हिस्सा भी बन रहा है, हमने कोरोना के दौरान देखा है, कि कैसे भारत की वैक्सिन कैपिसिटी ने दुनिया को संकट से बचाने में मदद की, हमारे चंद्रयान ने चंद्रमा के साउथ पोल पर लेंडिंग करके, स्पेस एक्स्पोरेशन के नए रास्ते खोले हैं, क्लाइमेट चेंज से लेकर फूड सिकूरिटी तक जो भी विशय दुनिया के सामने हैं, भारत उनके लिए काम करना अपनी जिम्मेदारी समझता है, भारत ग्लोबल सप्लाइज चेंज को स्टैबिलिटी और डाइवर्सिटी देना भी अपना दाइत्व समझता है, इसलिए भारत आज विश्व बंदू के रुपे सबको गले लगा रहा है, मुझे विश्वास है, मजबुद भारत, मजबुद दुनिया का एक मजबुद स्टम्ब सिद्ध होगा, साथियों, 21 सदी के भारत को आगे बढ़ रहा है, तो उसे करप्शन पर भी लगातार तेज प्रहार करना ही होगा, बिजिटल इंडिया और टेक्नोलोजी ने करप्शन का नेक रास्ते बंद किये है, लेकिन ये भी सच है कि करप्शन के खिलाब लड़ाई दिनों दिन कठीन हो रही है, राज नेतिक स्वार्थ के लिए जब करप्शन का महिमा मनन शुरू हो जाए और इसमें निरलज्जता की सारी हदे पार हो जाए तब करप्शन को बहुत ताकत मिल जाती है, इसलिए तीसरे कारिकाल में एंडिये सरकार का बहुत जादा जोर हर तरह के करप्शन को जड़ से उखाड फैंकने का होगा, भाई और बहनों, भाजपा के हर कार करता के लिए हमेशा से दल से बड़ा देश रहा है, सेवा भाव से बड़ी राजनिती कोई नहीं हो सकती, इसलिए हमें सेवा भाव को सर्वोपरी रखने की प्रमपरा को निरंतर मजबूत कर रहा है, भाजपा का कार करता, जन अकांख्षाओ, जन भावनाओ, और जन अपेक्षाओं का प्रतलिदित्व करता है, और यह हम कभी भोल नहीं सकते हैं, जरूरी है कि समाज के हर वर्ग से और हर व्यक्ति से हम निरंतर संबाद करते रहें, साथ्यों, कुछी दिनों में देश छत्रपति सिवाजी महराज के राज्जा विशेक की तीन सो पचासवी वर्षगाठ बनाएगा, उनका जीवन अपने आप में इस बात की प्रेणा है कि देवपत पर अड़ी कैसे रहा जाता है, अपने धेश पत्में भी हमारी महनत में कोई कमी ना रहे, हम पूरी निश्टा से, पूरी मांदारी से देश की सेवा करते रहे, हमारे जीवन के बहुत बड़ी कसोड़ी होनी चाहिए, हम सभी मिलकर देश के लिए काम करे, हम देश हित को सर्वोपरी रखे, तभी हम अपने लक्षों को हासिल कर पाएंगे, हमारा सम्विदान हमारी गाइडिंग लाइट है, इसी साल हमारे सम्विधान के पचचतर वर्ष पुरे होने जा रहे हैं, केंद्रे की एंडिये सरकार सभी राज्जों के साथ, चाहे वो किसी भी दल की क्यों नहों, मिलकर काम करेगी, विश्षित भारत के लख्ष के लिए हम खुब महनत करेंगे, जम कर महनत करेंगे, हमारे पास रुकने का, ठमने का समय नहीं है, ये राश्ट नीति के लिए एक जूट होकर आगे बढ़ने का समय है, विश्षित भारत के हमें निरंतर बड़े फैसले लेने है, भारत के उजबल भविश के लिए उत्तम फैसले भी लेने है, छे दसक के बाद देश के मतदाताओं ने एक नया इतिहास रचाएं, छे दसक बाद किसी गड़बंदन को, NDA को लगातार तीसरी बार देश की सेवा करने का आउसर दिया है, जनता जनारदन के साथ, विश्वास का ये अटूत रिस्ता, ये लोग तंत्र की बहुत बड़ी शक्ती है, आपका आशिरवाद, नए उत्सा, नए उमंग के साथ काम करने की हमारी उर्जा है, मैं हमारे अध्यक्ष स्रिमान नड्डा जी, और संगठन की केंद्र की टीम, संगठन की राज्यों की टीम, जिले की टीम, मंडल की टीम, बूथ लेवल की कमिटी हो या पन्ना प्रमूथ, नड्डा जी के नेत्रुत्व में, अने चुनावतियों के बीच, जिस हिम्मत के साथ, जिस समर्पर भाव से, राष्ट प्रथम के मंत्र को जीते हुए, इस चुनावी जंग में, एंडिये को विजय दिलाई है, वे सब के सब, अनेक अनेक अभिनंदन के पात्र है, मैं आज, देश वास्यों ने मुझ पर बहुत बड़ी कृपा की है, भारतिये जंगता पार्टी पर बहुत बड़ी कृपा की है, एंडिये पर बहुत बड़ी क्रपार्थी है मैं एक सो चालिस करोड देश वास्यों का पुना आभार व्यक्ता करता हूँ मैं हमारे एंडिये के सभी साथ्यों का भी रजय से बहुत बहुत अभिनंदन करता हूँ मैं इस देश के महान लोकतंत्र को महान समिजान को फिर सद्धा पुरवग नमुन करता हूँ मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की बंदे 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 कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो